सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ कि जिस प्रकार छत्तीसगढ़ और झारखंड के लोगों को शुरू में नक्सलवादी कहा गया तो पूरे देश के आदिवासियों को कोई फर्क नहीं पड़ा कि ठीक है, और पता भी नहीं था कि नक्सलवादी नक्सलवादी क्यों कह रहे हैं, क्यों नहीं कह रहे। वास्तविकता यही है कि जिस जिस दिन आदिवासी जहाँ जहाँ पे अपनी वास्तविक मांगों के लिए, संवैधानिक मांगों के लिए आवाज़ उठाता है, उन आदिवासियों को ये देश नक्सलवादी घोषित कर देता है। जैसा छत्तीसगढ़ झारखंड में हुआ वैसा के वैसा आज राजस्थान में हो रहा है। और देखना अगर राजस्थान के इस डूंगरपुर वाले मामले में, काकरी डूंगरी रीट अभ्यर्थी ग्यारह सौ सड़सठ भर्ती वाले मामले में जिस प्रकार का रवैया सरकार ने और प्रशासन ने अपनाया, उससे यही सामने आता है और मीडिया ने अपनाया आतंकवादी और नक्सलवादी कहने का। इससे साफ जायज़ होता है, जाहिर होता है कि छत्तीसगढ़ और झारखंड की तर्ज पे एक दिन धीरे धीरे करते करते पूरे इंडिया के आदिवासियों को नक्सलवादी घोषित कर दिया जाएगा और उसके बाद सारे आदिवासियों को उनकी मूलभूत ज़मीनों, उनके मूलभूत जंगलों, जल सबसे बर्खास्त करने के काम शुरू हो जाएंगे और हम लोग कुछ नहीं कर पाएंगे। अगर आपको कुछ करना है तो वो आज करने की ज़रूरत है, जब लोग आपकी ज़मीनें ले रहे हैं, आपके वास्तविक मांग को गलत कह रहे हैं, आपके हक की आवाज़ को नक्सलवादी घोषित कर रहे हैं। आज आप अपने लिए नहीं जागेंगे तो एक दिन देखना आप आपके जल, जंगल और ज़मीन से हाथ धो दोगे। ये चीज़ अभी समझ में नहीं आएगी।